Okay, hello everyone, myself Shivam Sharma, welcome to my channel paper hacker. Paper hacker channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग Bsc फर्स्ट ईयर का सेकेंड सेमेस्टर लेकर के आए हैं। जिन स्टूडेंट्स को कई कोचिंगों में जा कर के बहुत सारी चीज़ों को पढ़ना पड़ता है, इधर उधर भटकना पड़ता है, बिल्कुल भटकने की ज़रूरत नहीं है, इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको हर एक टॉपिक को बिल्कुल अच्छे से कराया जाएगा और आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे चैनल पे आप लोग हमारे वीडियोज़ को कंटिन्यू देखिए और आपको बहुत अच्छे से हर टॉपिक को मिलेगा, ठीक है ना। तो हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं कि पहले आपको ये बताएंगे कि आपके सिलेबस में क्या-क्या है, हमको कौन-कौन सी चीज़ें पढ़नी है, और आपको ये भी बताया जाएगा कि हम लोग इलेवन twelfth में जो आप पढ़ करके आए हैं, जो आपने पढ़ा है, उससे बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको Bsc में पढ़ने को मिलेंगी, ठीक है ना। तो उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो अगर आपने बेसिक चीज़ों को पहले से पढ़ रखा है तो ऑब्वियसली आप बहुत अच्छा कर पाएंगे, लेकिन जिन्होंने नहीं भी पढ़ा है तो आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग उन चीज़ों को बेसिक से लेकर के चलेंगे, हर एक टॉपिक को बेसिक से लेकर के चलेंगे तो बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है ना। अब हम लोग बात करते हैं, ठीक है, हम लोग देखते हैं कि सिलेबस में आपको पहले तो कौन सी, क्या क्या सिलेबस में कितनी यूनिट हैं और किस यूनिट में क्या क्या टॉपिक्स हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। ठीक है, तो हम लोग अब देखते हैं कि हमारे सिलेबस में क्या क्या है और किस तरीके से चीज़ों को हम लेकर के चलेंगे, ठीक है ना। आपको पहले मैं बता दूं कि इसमें दो बुक्स हम लोग सॉल्व करेंगे, दो बुक्स हैं और आपके पूरे सिलेबस में एट यूनिट्स हैं, है ना। तो हम लोग बात करेंगे यूनिट वाइज क्या क्या सिलेबस में आपके गिवन है। तो जो फर्स्ट बुक है वो आपकी क्या है, मैट्रिसेस एंड, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं कि मैट्रिसेस एंड डिफरेंशियल इक्वेशन। अब सबसे मजे की बात क्या है, मजे की बात ये है कि आप मैट्रिक्स भी पढ़ करके आए हैं और डिफरेंशियल इक्वेशन को भी आपने पढ़ा है। आप ध्यान अगर आप देखेंगे तो आपने 12th में मैट्रिक्स को भी पढ़ा है और डिफरेंशियल इक्वेशन को पढ़ा है, लेकिन आपके माइंड में ये नहीं आना चाहिए कि वही सेम टू सेम पढ़ना है। हम लोग बहुत सारी इसमें एडिशनल चीजें पढ़ेंगे, क्योंकि ये क्या है, Bsc का कोर्स है, तो इसमें एडिशनल चीजें बहुत सारी पढ़नी पड़ेंगी। लेकिन ऑब्वियसली बेसिक आपने अच्छे से पढ़ा है तो प्रॉब्लम कम आएगी आप लोगों को, ठीक है ना। तो देखते हैं क्या क्या टॉपिक्स हैं। तो जो आपकी यूनिट वन है, ठीक है, यूनिट वन, तो यूनिट वन में सबसे पहले क्या है, टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस, है ना, types of matrices, elementary operations on matrices, है ना। आपको पता होना चाहिए कि सबसे पहले मैट्रिक्स की डेफिनेशन क्या होती है, उसके बाद में उसका क्लासिफिकेशन, मैट्रिक्स कितने टाइप की होती है, किस टाइप से हम लोग मैट्रिक्स को डिफाइन कर सकते हैं, ठीक ना। उसके बाद में मैट्रिक्स में एलिमेंट्री ऑपरेशंस हम लोग क्या किस तरीके से यूज करते हैं। आपके दो तरीके के ऑपरेशंस होते हैं, रो ऑपरेशन और कॉलम ऑपरेशन, ठीक है ना। तो एलिमेंट्री ऑपरेशन को मैट्रिक्स पे कैसे अप्लाई करना है, कैसे उसको करना है, उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद आपको इसमें जो स्पेशल टॉपिक आपके लिए, जो आपके Bsc का टॉपिक है, ये तो आप दो टॉपिक पढ़ के आए हैं 12th में, लेकिन जो Bsc का टॉपिक है वो आपका ये है कि रैंक ऑफ द मैट्रिक्स, किसी भी मैट्रिक्स की रैंक क्या होती है, इसके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना। उसके बाद क्या है, echelon form of a matrix, matrix में एक्लन फॉर्म क्या होती है। उसके बाद में normal form of the matrix, उसके बाद में मैट्रिक्स का इनवर्स कैसे निकालेंगे। आप लोगों के लिए नई चीज क्या है, नई चीज ये है कि echelon form of a matrix और normal form of the matrix, ये दोनों जो फॉर्म होती है ये रैंक निकालने के लिए हम लोग यूज करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद क्या है आपका inverse of a matrix by elementary operation. अरे बच्चों आप लोग पढ़े होंगे इस चीज के लिए कि एलिमेंट्री ऑपरेशन से हम लोग किस तरीके से इनवर्स को निकालते हैं। आपको शायद आई होप कि आपको याद होगा, हम लोग किसी भी मैट्रिक्स को इस फॉर्मेट में लिखते थे, है ना। उसके बाद इसमें एलिमेंट्री ऑपरेशन को यूज करते हुए और जो आपकी मैट्रिक्स ए है उसको आई बनाना होता है। यहाँ पर कोई एक आई जो होगी वो किसी अदर मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो जाएगी, जिसको हम लोग बी नाम दे दे रहे हैं, ठीक है ना, ये चीज है। तो आपको कंडीशन याद होगी कि B A is equal to अगर आई है तो हम बी को ए का इनवर्स बोलेंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोग ऑपरेशन को कैसे एलिमेंट्री ऑपरेशन को यूज करके इनवर्स निकालते हैं, तो उसमें हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है ना। उसके बाद क्या है, system of linear homogeneous and non homogeneous equations. उसके बाद में theorems on consistency of a system of linear equation. Linear equation में दो केस बनते हैं, कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी, किस तरीके से हम लोग उसको देखेंगे तो वो हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे फिलहाल अभी के लिए। उसके बाद अब हम लोग देखते हैं यूनिट टू, ठीक है ना। यूनिट टू, यूनिट टू की बात करेंगे। यूनिट टू में क्या है, यहां से आई, यहां से पार्टी शुरू होगी बच्चों, अभी तो ऐसे ही था। यहां से क्या हुआ कि एक आपको क्या करना, आइगन वैल्यूज क्या होती है, आइगन वेक्टर्स क्या होते हैं, and characteristics equation of a matrix क्या होगी, Cayley Hamilton theorem and its use in finding inverse of a matrix. Cayley Hamilton theorem का यूज करके हम लोग किस तरीके से किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद में कॉम्प्लेक्स फंक्शन क्या होता है, separation into real and imaginary part. उसके बाद में एक्सपोनेंशियल एंड लॉगरिथमिक फंक्शन। बच्चों बहुत प्रॉब्लम आती है क्योंकि बेसिक 12th क्लास में वैसे ही सारी चीजें हैं, थोड़ा थोड़ा बता सकते हैं हम लोग, लेकिन टीचर्स नहीं बताते हैं क्योंकि टाइम बहुत कम होता है, सिलेबस के सिलेबस ज्यादा होता है, इस वजह से इन चीजों को डिटेल में नहीं बता पाते हैं, है ना। तो हम लोग यहाँ पर पूरी डिटेल में पढ़ने वाले हैं। Complex function, separation into real and imaginary part. आपको पता होना चाहिए कि कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है। कॉम्प्लेक्स नंबर का मतलब है कि रियल और इमेजिनरी दो पार्ट्स होते हैं। कोई ऐसा नंबर जो दो पार्ट से मिलकर के बनता है, जिसमें पहला वाला पार्ट रियल होता है, दूसरा वाला इमेजिनरी होता है। कैसे हम उसको सेपरेट करते हैं उसको देखेंगे। उसके बाद में आप इसमें देख सकते हैं कि exponential and logarithmic functions, inverse trigonometric function. जैसे ही इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आता है आपके चेहरे पे चमक आ जाएगी। क्यों? आप सोचेंगे मैं तो पढ़ के आया हूं, लेकिन ये लहर निकल जाएगी बच्चों। यहाँ पर हम लोग देखेंगे यहाँ पर तो inverse trigonometric function and hyperbolic function की बात करेंगे। उसके बाद यूनिट थ्री की बात करते हैं।
यूनिट थ्री में क्या है, फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन। क्या बात है, आपने देखा होगा कि 12th क्लास में आपने ये टॉपिक पढ़ा है, डिफरेंशियल इक्वेशन आपने पढ़ी है। किस तरीके से डिफरेंशियल इक्वेशन के बारे में हम लोग ऑर्डर और डिग्री की बात करते हैं, आपने पढ़ा होगा। उसके बाद में डिफरेंशियल इक्वेशन का फॉर्मेशन कैसे होता है ये भी आपने पढ़ा है, है ना, ये सारी चीजें। उसके बाद क्या है, geometrical meaning of the differential equation, equation of first order and first degree. अब ध्यान ये देना है बच्चों, ओके, हाँ, अब हम लोग देखें formation of the differential equation, differential equation का फॉर्मेशन कैसे करते हैं ये भी आपने पढ़ा। उसके बाद geometrical meaning of the differential equation, equation of first order and first degree, है ना। वैसे तो आप हो सकता है आपने पढ़ा हो, बट हम लोग यहाँ पर थोड़ी डिटेल में इसको देखते हैं कि किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद equation in which the variables are separable and उसके बाद homogeneous equation, exact differential equation, equations reducible to the exact form और लीनियर इक्वेशंस। हमने देखा कि कई सारी डिफरेंशियल इक्वेशन है, बड़ी इंटरेस्टिंग है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इस लेवल से आप अगर इन फ्यूचर अगर अच्छे टीचर बनना चाहते हैं तो आप टीजीटी, पीजीटी वगैरह एग्जाम देंगे तो बहुत सारे इस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो हम लोग सिलेबस के साथ साथ में कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ों को पढ़ते चलेंगे जिससे आगे आने वाले टाइम में आपको कंपटीशन एग्जाम्स में भी प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी, ठीक है ना। तो आप हम लोग और आगे देखते हैं। अब इसकी बात करते हैं यूनिट, आपकी जो यूनिट फोर है उसमें क्या करना है। यूनिट जो फोर है उसमें क्या है, first order higher degree equations solvable for X Y P. तो क्या एक्स वाई पी है, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं कर सकते क्योंकि अभी हम सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है ना। हम लोग जब टॉपिक आएगा तो विशेष डिस्कस करेंगे। उसके बाद क्लैट फॉर्म्स इक्वेशंस, उसके बाद सिंगुलर सॉल्यूशंस क्या होते हैं, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरीज क्या होती हैं, linear differential equation of the order greater than one with constant coefficient, उसके बाद में कॉची यूलर फॉर्म, है ना। तो ये सारे टॉपिक्स हैं, हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो अब हम लोग देखते हैं, ओहो, अब ये तो खैर टॉपिक वाइज दिया हुआ है तो वो मैंने उसी में डिस्कस कर लिया, तो इसकी ज़रूरत नहीं है आई होप सो। बट अगर आप देखना चाहते हैं तो एक बार मैं आपको फिर भी एक झलक दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए आप, है ना। तो ये आपको क्या करना है, जो भी टॉपिक्स हमने पढ़ने वाले हैं तो उसके लिए अलग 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 चैप्टर्स बनाए गए हैं बुक में, तो इसकी प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग कैसे करेंगे वो तो कल ही पता चलेगा जब क्लास हम लोग लेते हैं। तो अभी फिलहाल के लिए आप देख लीजिए इसको, ये चीज़ हो गई, ओके।
आपको ये भी बताया जाएगा कि इस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं और कौन सा टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हम लोग हर चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। अब बच्चों बात आ गई, हमने फर्स्ट बुक में जो डिस्कशन हुआ जो, जो सिलेबस का वो अब है। अब एक बुक दूसरी है जिसमें हम लोग ज्योमेट्री का पोर्शन पढ़ेंगे। तो ज्योमेट्री में क्या-क्या पोर्शन में क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है इसको हम लोग देख लेते हैं, है ना। यूनिट 1 से लेकर के 4 तक फर्स्ट बुक में बताया गया और उसके बाद में यूनिट 5 से लेकर के 8 तक जो 3 यूनिट के बारे में डिस्कशन है, इसमें 4 यूनिट है, तो 4 यूनिट का डिस्कशन हम लोग सेकेंड बुक में करेंगे। उसके सिलेबस में क्या-क्या है वो देख लेते हैं। और एक बात इसमें भी आपको कुछ देखने को मिलेगा जो आप पढ़ करके आए इलेवंथ में आपने कुछ चीज़ों को पढ़ा है, लेकिन बहुत ज़्यादा खुश मत हो जाना क्योंकि बहुत चेंजेस हैं इसमें, बहुत ज़्यादा टिपिकल भी थोड़ा सा है, बट आपको अच्छे से बताया जाएगा तो I hope कि दिक्कत नहीं आएगी। चलो अब हम लोग बात करते हैं यूनिट जो 5 है उसमें क्या है, general equation of second degree. Second, अ, जो डिग्री की जनरल इक्वेशन होती है वो क्या होती है, उसके बाद में सिस्टम ऑफ कोनिक्स क्या होता है, ट्रेसिंग ऑफ कोनिक, उसके बाद में कन्फोकल कोनिक्स क्या होंगे, पोलर इक्वेशन ऑफ कोनिक्स हो गया, इट्स प्रॉपर्टी, है ना। तो इसका तो तुम्हारे ऊपर से चला गया होगा, कुछ नहीं पढ़ा होगा, डोंट वरी, हम लोग सारी चीज़ों को पढ़ेंगे। उसके बाद यूनिट नंबर 6 है, उसमें कहा गया 3 डायमेंशनल कोऑर्डिनेट, उसके बाद प्रोजेक्शन एंड डायरेक्शन कोसाइंस। अब जैसे ही आपने इसका नाम देखा होगा, यहाँ से प्रोजेक्शन एंड डायरेक्शन कोसाइंस, आपके चेहरे पे चमक आई होगी क्योंकि आपने इसको 12th में पढ़ा है, ठीक है ना। क्या प्रोजेक्शन होता है, क्या डायरेक्शन कोसाइंस होती है, है ना। तो इसके लिए उसके बाद प्लेन, प्लेन भी आपने पढ़ा है, स्ट्रेट लाइन भी आपने पढ़ा है 3 डायमेंशन में। तो जो टॉपिक्स आपने पढ़े हैं आई होप कि उसमें प्रॉब्लम थोड़ी कम आएगी, बट जो भी न्यू टॉपिक्स भी हैं उसमें भी दिक्कत नहीं आएगी, हम लोग देखते हैं। उसके बाद अब आते हैं, अब जो आपकी यूनिट नंबर 7 है, है ना, उसमें देख लेते हैं। यूनिट जो 7 है उसमें स्फीयर है, कोन है, सिलेंडर है। अरे ये मत सोचना कि आप 10th क्लास में पढ़े थे, 9th में पढ़े थे कि सिलेंडर क्या होता है, स्फीयर क्या होता है, और ये आपका क्या हो गया, स्फीयर, कोन और सिलेंडर। बट भूल जाओ भैया, उसको नहीं करना है। यहाँ न्यू टाइप का हम लोग सिलेंडर इक्वेशंस कैसी होती हैं, स्फीयर क्या होता है और इसके बाद में कोन क्या होता है, तो उसके लिए डिफरेंट टाइप के जो हमने अभी बात की थी ना, general equation of second degree, इसी से सारी इक्वेशंस निकल के आती हैं, तो हम लोग देखेंगे उसको, ठीक है ना। उसके बाद आपका आता है ये जो आपकी लास्ट यूनिट है वो आपकी सेंट्रल, अ, कोनिकॉइड्स हो गया, पैराबोलाइड, उसके बाद में पैराबोलाइड हो गया, उसके बाद प्लेन सेक्शन ऑफ कॉनिकॉइड हो गया, जनरेटिंग लाइंस हो गई, उसके बाद में कन्फोकल कॉनिकॉइड्स हो गया, reduction of second degree equations हो गया ना। तो इतने टॉपिक्स हम लोग यूनिट नंबर 8 में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इतना सिलेबस है, इतना सिलेबस है वो तो मैंने आपको दिखा दिया, तो सच में इतना सिलेबस नहीं, हम लोग धीरे-धीरे पढ़ेंगे इन चीज़ों को, ठीक है। तो आई होप कि सारी चीज़ें आप लोगों के क्लियर होंगी, ऐसा मैं वादा करता हूँ आप लोगों से, प्रॉमिस करता हूँ कि अगर आप कंटिन्यू हमारे वीडियोस को देखते हैं तो सच में आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम लोग इतने क्वेश्चन, इतना कॉन्सेप्ट आपको बता देंगे कि आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है ना। अगर आप प्रैक्टिस कंटिन्यू करते हैं, डिफरेंट बुक से आप घर पे सॉल्व करते हैं, मेहनत करते हैं, तो ऑब्वियसली आप बहुत बेहतर कर पाएंगे अपनी लाइफ में और इस सिलेबस को बेहतर तरीके से सीख पाएंगे, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही। कल से हम लोग यूनिट वाइज जो है वन बाय वन चीज़ों को डिस्कस करेंगे और कल से आपको हमारे वीडियोस मिलने लगेंगे, ठीक है। तो thank you, have a nice.